कि बच्चो बुड मोनिंग कैसे हैं आप सब हम जो हमारा हिंदी का कक्षा चार का लेसन था सेकेंड टपका उसके बारे में करने जा रहे थे किस प्रकार जो धोबी था वहें टपके से डर रहा था और एक कुमार का गधा खो गया था वहें उसके उपर उसके आंगर के पीछे आता है वहां गदे के उपर बैठता है और चल पड़ता है कैसे वह गदा था यह क्या था वह देखते हैं सेर जंगल की तरफ दोड़ा जा रहा था कहां जा रहा था जंगल की तरफ ठीक है सेर जंगल में रहता है और सेर जंगल का राजा होता है तबी सहसा अचानक सहसा मतल हेजली कड़कती है और कुम्हार में जो था उसके उपर वैठा हुआ था उसने गोष से देखा और उससे देखकर उसके तो हूश बड़ गएечा यहिए ज़िए और क्यों भब्राया है क्यों गभघ्राया वह अदर शेर था कि टेज दोडे जा रहा था जोडे जा रहा था क्यों जा रहा था उसे ऐसा लगा कि शेर जो है कुमार से डर रहा था और कुमार से डर रहा था यानि कि दोनों के अंदर कुछ ऐसी बात हो गई कि दोनों एक दूसरे से डर रहे थे तभी क्या आता है कुमार मैं तो सेर के ऊपर बैठा हूं मैंने तो सोचा था कि यह मेरा गधा है तब क्या होता है एक बर्गत का पेड़ था उसकी दाड़ी जू है वह है नीचे लटक रही थी और दाड़ी का मतलब समझ रहे हो ना अपने बर्गत का पेड़ देखा है और उसके रेचे जो उसकी जड़े होती है ठीक है होती है उसको क्या हम बोलते हैं दाड़ी वह हैं जो नीचे लटक रही थी शेर जब बर्गत के पेड़ के नीचे से गुजरता है तब क्या होता है कुमहार उचक कर उचक कर का मनलत होता है थोड़ा उपर उठकर यानिके वह है सेर के उफर बैठा था उससे थोड़ा उचक कर यानिके उपर उठकर बर्गत की डाड़ी पकड़ लेता है और सेर को अपनी पीट हलकी लगी तो उसकी जान में जानाई, क्योंकि सेर की पीट पर कौन बैठा था, कुमार और जैसे ही कुमार ने बर्गत की दाड़ी को पकड़ा वह उपर चड़ गया उसकी उपर और जो सेर था उसकी फीट थोड़ी हलकी हो गई उसे लगा कि जैसे सेर डर रहा था ना उसे लगा कि फिर आकर टपका ना दबो चले शेर ने भी और दोर से स्पीड अपनी बढ़ा ली उधर्ब कुमार सोचने लगा कि वह है छीप जाए बरगद की खोह में खोह क्या अपता है अपने देखा होगा पेड़ों के लीचे जैसे पेड़ों के अंदर एक खाली सी जगया हो जाती है ठीक है खोर बोलते हैं जिसको वहाँ पर जैसे सेर से वह है उचपकर बरगद के उपर चड़ गया वहाँ कुमारता जो उस खोर के अंदर जाके बैठ जाता है और वह क्या करता है उसने बरगद की एक खोजी और चिपकर बैठ गया वह सोच रहा था कि मैं रात यहीं काट लूँ यानि के ज़्यादा रात हो गई थी अंधेरा था उसने सोचा कि मैं रात को यहीं काट लेता हूँ मुझे घर जाने की आवसकता नहीं है बरगद पर सेर चड़ नहीं सकता तड़के उठकर मैं घर चला जाओंगा उधर सेर था कि भागा ही जा रहा था भागा जा रहा था टपके का भै उसके दिल के अंदर इतना बैठ गया था कि वह भागा ही जा रहा था और आगे मिला बंदर सेर की इतनी बुरी दसा देखकर बंदर ने कहा मामा, मामा, क्या बात है, कहां भागे जा रहे हो, भाग ले भांजे, जंगल में टपका उदर आया है, को उदर आया है, टपका, सेर ने हाफते हुए कहा, मतलब सेर ठक गया था दोड़ते दोड़ते हुए, और उसने हाफते हुए बंदर से कहा, मामा, क्या बात करते हो, तप मचके से डर गए मैं तो इसे बड़े चाव से खाया करता हूं बंदर ने हसकर कहा बंदर डicação कि मैं तो टपके को बड़े चाव से खाता हूं अरे बांजे यह वह टपका नहीं है यह भयंकर बला है बच्चों बला का मतलब होता है मुसीबत ठीक है मेरे कान ऐसे जोर से पकड़े के मुझे नानी याद आ गई कहा अम से ठाओ वहे तंके से इतना अदरा हुआ था कि वहे जंगल बें दोड़ रहा था दोड़ रहा था और दोड़ते हुए से सामने बंदर दिखाई दिया बंदर कुंशुक ने कहा कि भांजे भाग ले यहां से यहां पर से तो एक टपका गया है त?, कि यहां Ce बाते कर रहा था मामा दिखाओ तो सही कहां पर है तक बंदर ने कहा आक YOUR निदर ए बंदर के बंदर ही स्राльण की बग्एर नहीं रहो होगे चलो शेर ने कहा ओर जैसी वह दोनों जंगल से अपने कि जा रहे थे तो कहा जारे जिवों ? बर्गत की और दोनों बर्गत की और चले कुम्हार ने भोर के प्रकास में देखा क्या देखा भोर का मतलब होता है सवीरा क्या मतलब होता है सवीरा सेर ने जो है उसने कुम्हार ने भोर के प्रकास में देखा कि सेर और बंदर साथ साथ आ रहे हैं उन्होंने उसने सोचा कि बंदर उसे उपर से नीचे धके लेगा और सेर खा जाएगा वह डर गया ठीक है वह डर कर बरगद की खोह में छिपकर बैठ गया और उसने अपने सीर पर पत्ते रख लिये ताकि उनको दोनों के दोनों ना देख पाए सेर बरगद के नीचे खड़ा था क्यों खड़ा था क्योंकि वह उसकी जो पीड थी वो हलकी वहीं से हुई थी प्रकास फैल रहा था यानि कि रोशनी हुई जा रही थी इस कारण सेर उतना डर नहीं रहा था क्योंकि रात को तो अंधेरा था, अब दिन का उजाला हो रहा था, तो सेर नहीं डर रहा था, तब क्या होता है, आगे पढ़ते हैं, सोचता था कि टपका आही गया, तो भाग खड़ा होँगा, बंदर चड़ गया, अब बंदर कहां चड़ गया, बर्गत के पेड के उपर, वह बर्गत के बर्मटों को तोड़ तोड़ कर नीचे फैकता और पूछता, मामा, क्या यह है टपका, बर्मट क्या होता है, बर्मट होता है, बर्गत का जो फल होता है, उसको हम बर्मट कहते हैं, और आगे क्या होता है, भांजे, जब टपके के काबु में आएगा, तो त तेरे पूरे कुन्बे को पता चल जाएगा सेर ने कहा कुन्बे का अर्थ होता है यहाँ पर फैमिली यानिके परिवार के यदि तू टके के यदि तुझे टपकाद मिल गया ना, तो तेरा पूरा परिवार, जो है मुसीबत में आ जाएगा, और फिर क्या होता है, अब बंदर की उल्टी बुद्धी, बंदर जो होते है, उनकी उल्टी बुद्धी क्यों हो, क्योंकि बंदर स्रारती होता है, उचलता कुदता जा बैठा था खोग के अंदर कुम्हार ने सोचा कि आ गया सिर पर दोश्ट अब क्या करें बंदर की पूँच खोग के बीतर कुम्हार के मुख के सामने लटक रही थी कुम्हार ने सोचा कि बहुत बढ़िया अवसर है अवसर मतलब मुखा बहुत बढ़िया अवसर लगा है उसने बंदर की पूछ को जगड़ लिया अपने दोनों हाथों से तो आगे क्या होता है कि जो बंदर है वह है मलब बर्गत के ऊपर चड़ जाता है और जहां पर वह कहां चड़ा जहां कुमार खों के अंदर बैठा था अब बंदर जब वहां से उचल कर दूसरी टहनी पर ज जब लगाया कियो नहीं लगया पूछ भारी लड़ी उधर शेर ने कहा क्यों भांजे क्या हाल है अब बंदर भी डर गया क्यों डर गया क्यों कि उसकी जो पूँच दूनों हाथों से किमार ने पकड़ गयर जैसी वहां उचल कर आगे जाने लगा तो वह नहीं जा पाया उसने पूँच चुडाने के लिए जोर लगाया, पूरत जोर लगाया, कुछ जोर लगा बंदर का और कुछ जोर लगा कुमार का, पूँच उखाडवा कर बंदर बैठ गया, और धम से जागिरा नीचे, सेर पहले ही भाग खड़ा हुआ, सेर ने सोचा कि आ गया है अभी तो टपका, तो वह सेर डरकर पहले ही भाग गया, बंदर भी उठकर भागा, दोनों भागते भागते बहुत दूर निकल गए, सेर बोला, क्या बोला, क्यो भांजे, आ गया ना काबु में टपकेगे, मामा कौन कहता है कि वह टपका था, क्या कहता है, बंदर क्या कहता है, मामा कौन कहता है कि वह टपका था, वह तो पूच पहले हैं तो यह बताना कि आपको एक कहानी कैसी लगी अगर आपको अच्छी लगी है तो कमेंट में जरूर लिखें और इसके जो प्रसन उत्तर है वो आपको मिल जाएंगे ठीक है वो आप स्क्रीन से नोट कर लेंगे और इसके उत्तर लिख कर हमारे वर्टसप ग्रूप के अंदर डाल देंगे ठीक है तो आज के लिए इतना ही कल फिर मिलते हैं नए पाठ के साथ तब तक के लिए बाए बाए